हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है Tapti Study Classes चैनल पे। आज के इस वीडियो में हम त्रैमासिक परीक्षा के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण Class 12th हिंदी का अभिव्यक्ति और माध्यम का कंप्लीट सिलेबस कर लेंगे, ठीक है। तो जो आपको पूछा जाने वाला है अभिव्यक्ति और माध्यम में, ये केवल आपको त्रैमासिक के अकॉर्डिंग नहीं, वार्षिक परीक्षा के लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर हम जो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जहाँ से आपको बहुत सारे टॉपिक कवर करना है। अब आपको यदि आपने आज एक वीडियो देख लिया तो आपको जो है पूरा Class 12th का वार्षिक तक के लिए इंपॉर्टेंट हो जाएगा। मतलब आपको एक बार वीडियो यदि लिख लेते हैं आप तो आपको दूसरी बार इसको देखने की आवश्यकता नहीं होगी। बहुत सारे आप इसको टॉपिक कवर कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर आप इसको अभी से लिख लीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लेते हैं, और सबसे पहले आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है, जिससे आपको सारे विषयों के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ में जो आपके सिलेबस है वो भी सारे कवर हो सके, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जल्दी से शेयर भी कर दीजिए, ताकि उन्हें भी इंपॉर्टेंट अपडेट मिल सके और नोट्स मिल सके। जो किसी कारण पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं उन सभी दोस्तों को जरूर शेयर कर दीजिए। चलिए, तो अभिव्यक्ति और माध्यम से जैसे कि यहाँ से भी बहुत सारा तीस फीसदी जो हिंदी के क्वेश्चन होते हैं वो अभिव्यक्ति और माध्यम से बनते हैं। हिंदी के पेपर में आप देखेंगे आपको सबसे ज़्यादा इसी से क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। बाकी का जो सत्तर फीसदी है वो आपके पाठों पर बनता है, जैसे चैप्टर पर, तो उसमें काव्य खंड में आ जाता है, गद्य खंड में आ जाएगा, वितान से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फिर उसमें कवि परिचय, लेखक परिचय, निबंध, पत्र, वो सब भी हम इंपॉर्टेंट देखेंगे। पर सबसे पहले हम देख लेते हैं आपको कहाँ तक तिमाही में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपको पूछा जा रहा है नाटक लिखने का व्याकरण तक, ठीक है। इतना टॉपिक जो आपको, वैसे तो आपको वार्षिक तक के इतना टॉपिक कवर करना है तो वो भी मैं आपको करवा दूंगी, उसमें भी आप टेंशन बिल्कुल भी ना ले। परंतु आपको कहाँ तक आ रहा है व्याकरण में सबसे पहले वो देख लेते हैं। तो जनसंचार माध्यम, पत्रकारिता की विविधता है, विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन अलग अलग प्रकार से, जैसे प्रिंट माध्यम हो गया, फिर यहाँ पर हम अलग अलग इंटरनेट हो गया, फिर उसी में टीवी, यहाँ पर टेलीविजन, जो भी और भी बहुत सारे पत्रकारिता है, न्यूज़पेपर के अकॉर्डिंग वो भी इसमें आ जाएगा, ठीक है। फिर विभिन्न रूप के लिए लेखन प्रक्रिया, ये भी आज के वीडियो हम देखेंगे, विशेष लेखन उसके स्वरूप और प्रकार, फिर कविता कैसे बनती है, फिर नाटक लिखने का व्याकरण, ठीक है। नाटक लिखने का व्याकरण तक इतना आपको त्रैमासिक परीक्षा में पूछा जा रहा है। मतलब इतना सिलेबस यदि आप अभी कवर कर लेते हो तो वार्षिक तक आप बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाओगे अभिव्यक्ति और माध्यम से। आपका आधा फिफ्टी परसेंट पोर्शन जो है यहाँ पर इसका अभिव्यक्ति और माध्यम का वो कंप्लीट हो जाएगा, यानी आधे से भी ज़्यादा यहाँ पर लगभग आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो इसलिए अभी से इसको लिख लीजिए, ऐसा मत कीजिए कि मैं इसको बाद में लिख लूँगा या लिख लूँगी, तो इसको अभी लिख लीजिए तो आपके नोट्स अच्छे से प्रॉपर बनेंगे। आपके छोटे भाई बहन यानी जो क्लास इलेवंथ के में है या जाएंगे उनके लिए भी बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाएगा, उनको भी इलेवंथ के लिए भी इंपॉर्टेंट है, इलेवंथ को भी ये काम आ सकता है। चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले इसके जो मोस्ट टॉपिक्स है वहां से। तो विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन, ये जो पार्ट एक आपको अभिव्यक्ति और माध्यम की बुक में भी मिल जाएगा, लेकिन इसके शॉर्ट नोट्स आपको बहुत अच्छे से बनाना। तो यहाँ पर मैं आपको बता दे रही हूँ आप इसके नोट्स कैसे तैयार करोगे। सबसे पहले इसके लिए आपको क्या करना होगा, इसमें आपको मुख्य बिंदु भी दी गई। यदि आप इसको डिटेलिंग में समझना चाहते हैं विभिन्न प्रकार के माध्यम में, तो मैंने इस पर एक वीडियो बहुत अच्छे से बनाई है जिसमें आपको हर चीज़ डिटेल में, मतलब एक वीडियो यदि आप वो देखोगे तो आपको पूरा समझ आ जाएगा और वो आपके लिए इंपॉर्टेंट भी है। वार्षिक के लिए हो, हाफ ईयरली के लिए हो, तिमाही प्री बोर्ड, किसी भी एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन जरूर बनेगा। तो इसको पूरा डिटेल समझना चाहते हैं तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, वहां से जाकर ये विभिन्न माध्यमों के लिए लेखन जो मैंने पढ़ाया है पूरा कंप्लीट उसको कर लीजिए, ठीक है। तो बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा।
चलिए, सबसे पहले क्या होता है, विभिन्न माध्यम इसको समझना आवश्यक है तो डिटेलिंग में तो मैंने समझा दिया तो इसको मैं शॉर्ट में यहाँ पर बता देती हूँ। तो आप डिटेलिंग में जो स्टूडेंट समझना चाहते हैं उनके लिए लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर देखिए। विभिन्न माध्यम मतलब देखिए कौन कौन से प्रिंट माध्यम होगा, रेडियो से आप तक यदि खबर पहुँच रही है तो वो अलग अलग माध्यम हो सकते हैं। कई बार आपको एक व्यक्ति खबर दे सकता है, या टीवी से खबर मिल सकती है, या टेलीविजन से, या इंटरनेट के माध्यम से, तो ये सारे माध्यम ही हुए बिल्कुल, तो इन्हीं के लिए लेखन होता है। जैसे कुछ आर्टिकल चलते हैं इंटरनेट पे वो हो जाएगा, टेलीविजन पे भी कुछ आर्टिकल्स होते हैं, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती है, ठीक है। तो यहाँ पर पॉइंट नोट करते हुए चलिए, जनसंचार जो आधुनिक प्रिंट में है, ये प्रमुख पॉइंट आपको नोट करते हुए चलना, ठीक है। मुद्रित माध्यम के लिए भी यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर आपको सारा कुछ नोट करना है, बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इन सभी चीज़ों को एक आपको नोट्स बनाना है जिसमें अभिव्यक्ति और माध्यम आपका कंप्लीट उसमें होना चाहिए, ठीक है। फिर उल्टा पिरामिड शैली, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जरूर बनते हैं, ठीक है। इसको टिक कर लीजिए अभी से फिलहाल। आज का वीडियो जो है पूरा कंप्लीट हो जाएगा आपका और आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है हिंदी का। जितने भी यहाँ पर विद्यार्थी बारहवीं हिंदी हो या ग्यारहवीं के, सभी के लिए महत्वपूर्ण है, ठीक है। जो उल्टी पिरामिड शैली, इसमें कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बनते हैं, क्वेश्चन कैसे बनते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगी, आप इसके लिए टेंशन मत लीजिए। कैसे क्वेश्चन बनेंगे आपको इसमें वो भी हम देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो पिरामिड शैली, इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। समाचार लेखन की बुनियादी बातें क्या होती है ये भी आपका रखना, टेलीविजन, ये पूरा डिटेलिंग में मैं समझा चुकी हूँ पूरी एक एक चीज़ें। जैसे यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है, फ्लैश यानी ब्रेकिंग न्यूज़ क्या होती है। फिर यहाँ से एक क्वेश्चन तो इंपॉर्टेंट बनता है, लाइव किसे कहते हैं, ठीक है। दो क्वेश्चन मैंने आपको बता दिए, एक तो लाइव किसे कहते हैं और एक ब्रेकिंग न्यूज़ क्या होती है। इसके जो टॉप 200 क्वेश्चन है अभिव्यक्ति और माध्यम की, इसकी वीडियो भी आपको जल्दी मिलेगी। पूरे आंसर सहित यहाँ पर 200 क्वेश्चन इससे बनते हैं समथिंग, जो लाइफ टाइम आपको काम आएंगे, तो वो क्वेश्चन की वीडियो आपको मैं जल्दी प्रोवाइड करा दूंगी, आप बिल्कुल टेंशन ना लें। फिर यहाँ पे समाचार की भाषा है। फिर अगला टॉपिक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है, पत्रकारिता लेखन के विभिन्न रूप और लेखन प्रक्रिया। बहुत ज़्यादा है, कई बार किसी को जो स्टूडेंट्स होते हैं टॉपिक समझ नहीं आता है ये टॉपिक में, वो कई बार छोड़ देते हैं क्वेश्चंस, पर ऐसा नहीं करना है, आपको हर अंक लेना है, एक एक अंक आपके लिए कीमती होना चाहिए। तो ये लेखन क्या होता है इसमें मैं आपको बता देती हूँ। जब भी कोई पत्रकार है वो लेखन कार्य करता है, उसकी लेखन की प्रक्रिया में वो कुछ नोट्स बनाता है, या आप भी समझ लीजिए यदि आप स्टूडेंट से कुछ लेखन प्रक्रिया यदि अपनाते हैं तो उसके लिए कुछ टिप्स आप अपनाते होंगे कि आपको सबसे पहले क्या टाइटल देना है आपका, जो यहाँ पर अगर आता है, जैसे आप अखबारों में सबसे पहले हेडिंग में देखते होंगे तो एक अक्षर बड़ा होता है, फिर उसके बाद में क्या होता है छोटे-छोटे अक्षर होते हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से वो हेडिंग के लिए होते हैं, कुछ खबर को अट्रैक्टिव दिखाने के लिए होते हैं। तो इस प्रकार की जो चीज़ें होती हैं वो खबर को अट्रैक्टिव बना देती है, इसमें जो हमारी चीज़ें होती है वो होना चाहिए। अब विभिन्न प्रकार के यानी एक लेखक है तो वो क्या कर सकता है, वो अपनी कविता अपनी कहानियों को अलग-अलग प्रकार से लिख सकता है। अब रिपोर्टर की बात करते हैं तो एक रिपोर्टर है तो क्या वो सारी चीज़ों पर रिपोर्टिंग कर सकता है, जैसे राजनीति हो गई, पॉलिटिकल, क्या उसकी खबर वो देगा, खेल जगत की खबर वो देगा, या सिनेमा जगत की वो खबर देगा, या फिर और भी क्षेत्र है क्या उन सभी क्षेत्रों की वो खबर देगा? नहीं, इनके लिए अलग-अलग रिपोर्टर्स बटे हुए होते हैं। जैसे पॉलिटिकल यानी राजनीति की खबरें कोई अलग रिपोर्टर लाता है, खेलों की जगत की खबरें कोई और लाता है, सिनेमा की खबरें कोई और लाता है, तो इसमें ये बटे हुए होते हैं, ठीक है। तो ये लेखन प्रक्रिया इसके अंतर्गत आती है। पत्रकारी लेखन और सृजनात्मक लेखन में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया।
ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें दो अंतर याद रखना है आपको। जैसे क्या होता है, इसमें हमें क्या होता है, वास्तविक घटना होना चाहिए, ठीक है, जो घटी हुई है, और इसमें कल्पना सृजनात्मक मतलब आगे क्या हो सकता है, जैसे कोई खेल चल रहा है, इसमें मेडल की बात हो रही है, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, हम जता सकते हैं कि ये मेडल जरूर वो जीत लेंगे। जैसे आगे हम यदि कोशिश करें तो जैसे अब कोई और भी फंक्शन वगैरह कुछ हो रहा है तो उसमें तो हम उम्मीद लगाते हैं कि ये जो खिलाड़ी ये जीत लेगा, यानी कल्पना हुई, तो ये सृजनात्मक लेखन के अंतर्गत आता है। इसमें यहाँ पर बंधन नहीं होता, वैसे इसमें बहुत सारी छूट होती है, हम अपने अकॉर्डिंग आगे की कल्पना करके लिख सकते हैं कि आगे पृथ्वी का कैसा हाल होगा, ये चीज़ें उसमें बता सकते हैं, ठीक है। पत्रकारी लेखन में बहुत ध्यान रखना होता है, इसमें सारी चीज़ें बाकायदा लिखी होती है, इसमें बहुत फोकस होना चाहिए। फिर अच्छे लेखन की भाषा एकदम सरल सटीक होना चाहिए, यदि आपकी भाषा सरल है तो जल्दी समझ आएगी, अन्यथा भाषा घुमावदार है तो समझने में थोड़ा समय लग जाएगा। फिर उसके प्रकार भी जैसे अंशकालिक हो गया, पूर्णकालिक हो गया, फ्रीलांसर हो गया। फ्रीलांसर अति महत्वपूर्ण है, क्या होता है ये भी पूछा जाता है, एक अंक में तो यहाँ से क्वेश्चन बनेगा ही, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर यहाँ पर से जो उल्टी पिरामिड शैली से संबंधित कुछ है आपको ये फीचर व्यवस्था इसमें, तो ये भी याद रखना है, ठीक है। अब समाचार और फीचर में अंतर बहुत महत्वपूर्ण है, फीचर लेखन वगैरह जो आता है इसमें तो ये भी कई बार पूछा जाता है, ठीक है। तो इसमें भी अंतर है, तो प्रमुख रूप से आपको अंतर भी दिए गए हैं, अंतर भी है। इसमें शब्द सीमा का फर्क रहता है, ठीक है। इसमें शब्द सीमा यहाँ पर होती है, लेकिन इसमें क्या होता है, इसमें शब्द सीमा नहीं होती, ये बहुत बड़ा अंतर है इसमें, ये भी आपको याद रखना है। फिर इसमें लेखक के विचार कल्पना है, इनको इस प्रकार से इनके दोनों में अंतर वो देखना है। फीचर के प्रकार है, जैसे समाचार ब्रेकडाउन हो गया, खोज परख फीचर और साक्षात्कार, तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद यहाँ पर कुछ और है पॉइंट्स, वो भी आप नोट कर सकते हैं, ठीक है। अब कैसे क्वेश्चन बनेंगे, अब आप सोच रहे होगे क्वेश्चन किस प्रकार से बनेंगे, तो क्वेश्चन ऐसे बनेंगे, फीचर से क्या अभिप्राय है, फीचर कितने प्रकार के होते हैं, इनकी विशेषता बताइए। एक ही आप क्या कर सकते हैं, ये जो क्वेश्चन है इसको तीन पार्ट में बांट दिया, यानी दो अंक में पूछ लिया फीचर से क्या अभिप्राय, फिर दो अंक में पूछ लिया फीचर के कितने प्रकार होते हैं, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में पूछ लिया और इनकी विशेषता बताइए, तीन अंक में आ सकता है, ठीक है। तो ये होता है। तो फीचर किसे कहते हैं? फीचर एक सुव्यवस्थित, सृजनात्मक और आत्मनिष्ठ लेखन है जिसका उद्देश्य पाठकों को सूचना देना, शिक्षित करना और मुख्य रूप से मनोरंजन करना होता है। इसके प्रकार हो गए, यहाँ पर आठ प्रकार दिए गए, आठों प्रकार को देख लेना आपको किस प्रकार से होते हैं। फिर विशेषता है तो तीन विशेषता मैक्सिमम आपको आनी चाहिए, ठीक है। सबसे पहली फीचर की शैली कथात्मक शैली होती है, इसका आकार रिपोर्ट से बड़ा होता है और एक अच्छे से रोचक फीचर के साथ फोटो रेखांकन या ग्राफिक्स का होना अनिवार्य है। फीचर में शब्दों की अधिकतम सीमा नहीं होती, फीचर बोझिल नहीं होते, ठीक है, इतनी प्रमुख इसकी विशेषता हो गई। फिर विशेष रिपोर्ट से आप क्या समझते हैं, तो यहाँ पर दिया गया उसके प्रकार भी दिए गए, यहाँ से भी दो क्वेश्चन बन सकते हैं, ठीक है। तो ये रिपोर्ट्स के प्रकार भी देख लेंगे आप। फिर विचार परक लेखन भी दिया गया, मतलब कुछ सोच समझ के जो प्रकाशित होने वाले लेखक है इसमें विचार वो आते हैं। फिर संपादक यानी जो रिपोर्टर रहते हैं वहाँ पर वो ले जाकर सारी खबरें इकट्ठे करते हैं, फिर जो संपादक होता है छांटता है कि खबर आना चाहिए या नहीं, वो सोचता है कितना आना चाहिए और कितना टॉप में आना चाहिए, कितनी खबरों को अंदर देना चाहिए या कौन कौन सी उसके लायक है अखबार के या लायक नहीं भी, वो वहाँ पर वो डिसाइड करता है, ठीक है। ये हो जाएगी। फिर यहाँ से बनने वाले कुछ प्रमुख क्वेश्चन, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन, जनसंचार के प्रमुख साधन कौन कौन से हैं, तो ये तो आता ही क्वेश्चन, प्रिंट माध्यम है। उसके बाद रेडियो है, टेलीविज़न और इंटरनेट है। फिर जनसंचार का सबसे पुराना माध्यम, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये प्रिंट माध्यम। फिर सर्वप्रथम मुद्रण का प्रारंभ कहाँ हुआ? तो चीन से हुआ था। भारत में पहले छापे खाने की स्थापना, ये इतने सिलेक्टेड क्वेश्चन है जो आपको हर बार मिलेंगे। मैनी टाइम्स आपको क्वेश्चंस टकराएँगे, आप इनको सोचेंगे कि हमने कहीं पढ़े हैं परंतु आपको याद नहीं आएगा, इसीलिए इसको अच्छे से नोट करना है आपको। उल्टी पिरामिड शैली को कितने हिस्सों में बांटा जाता है? तो तीन में, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आता है। तो तीन में सबसे पहले खबर का मुख्य हिस्सा होना चाहिए, फिर उसमें घटते क्रम जैसे महत्व क्रम में होना चाहिए, और उसमें महत्वपूर्ण सूचना जिसको जानने बिना खबर पूरी नहीं होगी, ठीक है वो। फिर खबर जो है वो किन किन चरणों से होकर गुजरती है? तो फ्लैश ब्रेकिंग जैसा मैंने बताया था, फ्लैश ब्रेकिंग के बाद में किस पे जाएँगी? ड्राई एंकर पे जाएँगी, फिर फोन इन पे जाएँगी, फिर एंकर विजुअल लेंगे उसका किस प्रकार से होगा, फिर एंकर बाइट पे जाएगी, फिर लाइव होगी, उसके बाद एंकर पैकेज होगा, ठीक है, ये इतने इसके क्रम हो जाएँगे। फिर विशेष लेखन स्वरूप और उसके प्रकार देख लेना, ये सारी चीज़ें आपको आने वाली हैं। विशेष लेखन में सबसे पहले इसकी परिभाषा क्या होता है, जब किसी हटकर लेख किया जाए, जैसे हम डेली आर्टिकल किस पे आता है, एक टॉपिक पे आता है लेकिन कुछ अलग उसमें विशेष दिया जाए, जैसे कुछ लगातार जो चल रही है घटना है आसपास की, उससे संबंधित कुछ विशेष लेखन किया जाए जो प्रसिद्ध हो, जैसे वर्तमान में हमारे क्षेत्र में, उनके बारे में यदि हम कभी लेखन कर दें, सामान्य से थोड़ा हटकर लेखन विशेष लेखन कहलाता है। डेस्क यानी जो यहाँ पर विशेष लेखन के लिए एक अलग डेस्क होता है, जैसे उससे संबंधित क्षेत्र होता है, उनमें बहुत सारे रिपोर्टर जुड़े हुए होते हैं, उनको कहते हैं। इनके क्षेत्र हो सकते हैं, जैसे मनोरंजन के लिए हम एक स्पेशल फील्ड बना दें, उसमें हम मनोरंजन की कुछ अच्छी चीज़ें बताएँ। फिर विदेशों की जैसे कुछ नीतियाँ बताएँ, उसमें कुछ एक विशेष अलग आर्टिकल हम छापे जिसमें पूरी विदेश की घटना है वो, तो ये टॉपिक है इसमें, वो भी आपको लिखना है। बीट क्या होती है, एक महत्वपूर्ण प्रश्न, बहुत ज़्यादा वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। बीट किसे कहते हैं? ये दो अंक एक अंक के लिए इंपॉर्टेंट बहुत ज़्यादा है, इसको भी नहीं छोड़ना है। तो संवाददाताओं के बीच काम का विभाजन आमतौर पर उनकी दिलचस्पी और ज्ञान को ध्यान में रखते हुए किया जाता है। मीडिया की भाषा में इसे बीट कहते हैं, ठीक है। बीट किसे कहते हैं, तो आपको ये बीट लिख लेना है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर बीट रिपोर्टिंग और विशेषीकृत रिपोर्टिंग में अंतर भी देख सकते हैं। वैसे तो यहाँ पर आप अंतर के प्रमुख पॉइंट भी एक याद रख लेंगे, ठीक है। यदि एग्जाम में पूछा जाए किस प्रकार से विशेष है या क्यों भिन्न है, तो ये आपको उसमें लिख देना है। जो बीट कवर करता है वो वाले रिपोर्टर को क्या कहा जाता है, तो बीट कवर करने वाले रिपोर्टर को संवाददाता कहते हैं। ये भी क्वेश्चन बन सकता है। और यहाँ पर जो विशेष संवाददाता कैसे होते हैं, तो यहाँ पर भी आपको लिख देना, ठीक है। जो हो जाएँगे यहाँ पर इस प्रकार से आप लिख देंगे, तो दोनों क्वेश्चन भी कंप्लीट हो जाएँगे। अब पत्र पत्रिका लिखने वाले में जैसे यहाँ से क्वेश्चन है, तो हर्षा भोगले हो गया, जसदेव सिंह हो गया, नरोत्तम पुरी, ये प्रसिद्ध है खेल क्षेत्र में यदि पूछे तो, ठीक है। आप जानते हैं सभी इनको, हर्ष भोगले जी, हर्षा भोगले जी को बहुत अच्छे से कमेंट करते हैं ये, तो आपको याद रख लेना, ठीक है। तो विशेष लेखन की भाषा शैली में भी आपको देख लेना है, जैसे यहाँ पर दिए गए पॉइंट। विशेषज्ञता का क्या अभिप्राय, मतलब कुछ चीज़ों में अलग हटके चीज़ें यहाँ पर आती है, ठीक है। ये पॉइंट्स है, सारे के सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। फिर एक महत्वपूर्ण है, कैसे बनती है कविता, ठीक है, यहाँ से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन बनने वाले हैं। तो सृजनात्मक लेखन में आपको यहाँ पे पूछा जाएगा जैसे बन, कैसे बनती कविता, तो इसका इतिहास है, इसके क्वेश्चन कैसे बनेंगे। जैसे कविता क्या होती है, कहीं पर भी लिखी जा सकती है, अब तो कवि है, जैसे आपको एक पार्ट भी आई है, यहाँ पर जो कुंवर नारायण के लिखा है कविता के बहाने, और तो उन्होंने कविता के बहाने पाठ में कैसा बनाया कि कविता कोई आकार नहीं होता, कविता विस्तृत होती, कभी भी आ सकती है, कभी बन सकती है। इंसानों के जो भाव आते हैं अंदर, वो अपने भावों को जब अपने शब्दों या कलम को, कलम द्वारा अभिव्यक्त करता है, यानी उसके जो कलम से वो अभिव्यक्त करना चाहता है अपने भाव को, वो एक कविता का रूप धारण कर लेती है, ठीक है। तो ये उसमें आती है, लेकिन वो काव्य रूप में होती है, यानी काव्यात्मक पंक्ति के रूप में होती है, ठीक है। ये पॉइंट हो जाएंगे। तो ये सारे आपको बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके लिए। उसके बाद यहाँ से क्वेश्चन बनता है कविता के मुख्य घटक कितने होते हैं, ठीक है। तो छह मुख्य घटक होते हैं, छह के नाम याद रखना है। भाषा का सम्यक ज्ञान, शब्द विन्यास, छंद विषयक बुनियादी जानकारी, अनुभव और कल्पना का सामंजस्य, सहज संप्रेषण शक्ति, भाव और विचार की अनुभूति, ठीक है। इतना ज्यादा महत्वपूर्ण है कविता के मुख्य घटक, इनमें से कुछ भी पूछा जा सकता है, ठीक है। कितने घटक होते हैं या एक घटक ये है कि नहीं, ऑप्शन में भी दे दिया जाए तो बनना चाहिए। अब कविता से आप क्या समझते हैं, तो जो मन के उमड़ने वाले विचार है, काव्यात्मक रूप से जो अभिव्यक्ति होती है वो यहाँ पर कविता होती है, ठीक है। इसके आंसर भी आपको यहीं दिए गए, टेंशन नहीं लेना है। कविता लेखन का सबसे पहला उपकरण शब्द को माना जाता है, ठीक है। शब्दों से ही बनती है कविता, पहले शब्दों को ही चूज करना होता है। फिर प्ले विद द वर्ड्स, यानी शब्दों के साथ खेलना कहा जाता है, ठीक है। शब्दों के साथ जो खेलते हैं हम उसको प्ले विद द वर्ड्स कहते हैं इंग्लिश में। कविता के लिए आवश्यक घटक दो, जो जिनके बिना कविता पूरी नहीं होंगी, वो है भाषा का सम्यक ज्ञान और शब्द विन्यास। यदि आपको भाषा ही नहीं आती अच्छे से तो आप कैसे कविता लिखोगे, इसीलिए भाषा का आना बहुत आवश्यक है। और शब्द विन्यास यानी शब्दों का जो क्रम होता है किस प्रकार से जमेगा, जो लय तुक बंध है वो कैसे जमेगा, तो ये बहुत महत्वपूर्ण रखता है। इसके बाद नाटक लिखने का व्याकरण है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये भी नाटक कैसे लिखा जाता है, तो आपको सबसे पहले जानना जरूरी है नाटक होता क्या है। तो जो नाटक है एक प्रकार से जो है किसी भी प्रकार का, जिसको हम ड्रामा कहते हैं, तो नाटक में केवल मंचन नहीं होता है, इसमें संपूर्ण रूप से एक पूरा पार्ट बताया जाता है, जैसे कहाँ से शुरू हो रहा है, जैसे बचपन से लेकर जो उनका एंडिंग है, उनके कुछ प्रमुख पॉइंट्स में मिलाकर एक नाटक तैयार किया जा सकता है, ठीक है। तो ये नाटक क्या आता है, इसके तत्व कौन कौन से हो सकते हैं, ये तो बहुत बार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मोस्ट टाइम पे। तो इसमें क्या पूछा जाता है, नाटक के तत्व या अंग कितने प्रकार के होते हैं, उनके नाम लिखिए, ठीक है, नाम सहित लिखना होता है। तो समय का बंधन होना चाहिए, यानी ऐसा नहीं कि हमारा नाटक कई दिनों तक चलते जा रहा हो, खत्म होने का नाम ही नहीं, तो समय का बंधन महत्वपूर्ण है। फिर शब्द अच्छे होना चाहिए, कथ्य होना चाहिए, इसमें संवाद इतने होना चाहिए कि अट्रैक्ट कर सके, प्रतिरोध भी होना चाहिए, नहीं तो लगातार अच्छी अच्छी चीजें इसमें नहीं हो सकती। चरित्र योजना भी होना चाहिए, भाषा शिल्प, ध्वनि योजना, प्रकाश योजना, वेशभूषा और रंगमंचीयता। नाटक करने के लिए सारी चीजें जरूरी होती है, वेशभूषा तो अति आवश्यक होती है। फिर समय के बंधन का नाटक में क्या महत्व है, ये भी क्वेश्चन बना जाता है। जैसे यदि यहाँ पर हम पॉइंट नोट करें तो धारावाहिक के रूप में हम नहीं दिखा सकते, क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसका क्रम ऐसा नहीं चलता है ना, तो इसी कारण, ठीक है। तो ये आपको लिख लेना है।
इसके बाद अब बहुत ज़्यादा है आपका जो गद्य साहित्य का इतिहास, ठीक है। गद्य साहित्य का इतिहास और यहाँ पर आधुनिक काल की प्रवृत्तियाँ, ये भी आपको सिलेबस में आ रहा है त्रैमासिक परीक्षा में, तो ये भी आपको पढ़ना है। ये ना केवल आपके लिए त्रैमासिक बल्कि हाफ ईयरली, इसके साथ वार्षिक, प्री बोर्ड, जितने भी आपके एग्जाम होंगे कक्षा बारहवीं में, कितने भी आपके टाइम हो जाए, आपको अभिव्यक्ति और माध्यम पूरा फिनिश करना है, तो ये आपको पढ़ना आवश्यक ही है। बहुत बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ऐसा मत समझिए कि हम इसको बाद में कर लेंगे, इसको अभी कंप्लीट करना, ठीक है। तो हिंदी गद्य का विकास चार युगों को माना जाता है। वो चार युग कौन कौन से हैं, यदि आपको हेडिंग देना है तो यहाँ पर दे दीजिए गद्य साहित्य का विकास, ठीक है। तो बहुत सारे कमेंट्स इस पर भी कि गद्य साहित्य का विकास को हम किस प्रकार से टॉपिक कंप्लीट करेंगे स्टूडेंट्स की, तो यहाँ पर मैं उनको बता देती हूँ कैसे आप इनको कंप्लीट करेंगे। तो सबसे पहले चैनल पे नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को जल्दी से शेयर भी कर दीजिए ताकि उन सभी स्टूडेंट्स की भी हेल्प हो सके जो किसी कारण स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, उन्हें नोट्स नहीं मिल पा रहे, उनको भी शेयर जरूर कर दे ताकि उनकी भी हेल्प हो। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले, इतने इंपॉर्टेंट नोट्स आपको मिलने वाले, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, दोस्तों में जल्दी से शेयर भी कर दे। चलिए देख लेते हैं। तो गद्य साहित्य के विकास में चार युग माने जाते हैं, ठीक है। चारों युग के आपको नाम प्रॉपर याद होना चाहिए, उनकी कालावधि भली आप मिस कर दे पर नाम तो आपको याद होना चाहिए। तो भारतेंदु युग का तो बहुत महत्व है, फिर द्विवेदी युग है, शुक्ल युग है और शुक्लोत्तर युग है। यहाँ पर जो भारतेंदु और द्विवेदी युग का बीच का है उसको प्राचीन युग भी कई बार नाम दिया जाता है, ठीक है। तो उसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना। ये कालावधि भी इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कि कालावधि नहीं आएगी, तो कालावधि भी मिलाने कर, वैसे तो मिलान में नहीं आती है परंतु याद होना चाहिए, ठीक है। भारतेंदु युग कब से अठारह, इसमें कई मत होते हैं, जैसे कुछ कंफ्यूजन आपको जा सकते हैं, कहीं कहीं अठारह सौ अड़सठ के भी लगभग में दिए गए, लेकिन सही शुरुआत इसकी अठारह सौ पचास से ही मानी जाती है मैक्सिमम। आपको बुकों में भी अठारह सौ पचास ही मिलेगा, परंतु कहीं कहीं मिसप्रिंट यदि होता है तो थोड़ी बहुत यहाँ पर इसमें डाउट हो जाता है। याद सन ये करेक्ट रखना आपको, इतने सन आपको नाइनटीन फोर्टी तक याद रख लेना, ठीक है। चलिए आगे देख लेते हैं, इनके आपको एक एक चीज याद रखना। जैसे भारतेंदु युग की यहाँ पर आपको पूछे गए हैं तो इसका विकास अठारह सौ पचास से उन्नीस सौ, इसमें कुछ विशेषता है, आपसे ज्यादा याद नहीं हो पा रहा तो क्या कीजिए, भारतेंदु युग के दो प्रमुख यहाँ पर उनके रचनाकार ले लीजिए और उनकी रचना है, ठीक है। दो दो तो याद होना ही चाहिए मैक्सिमम, क्योंकि नंबर तो मिलेंगे नहीं एक पर, तो दो याद होना चाहिए। इसकी विशेषता है, तीन तीन विशेषता याद रख लीजिए, जैसे इतिहास, धर्म, समाज, राजनीति, आलोचना, यात्रा, प्रकृति वर्णन, आत्मचरित, व्यंग, विनोद आदि विषयों पर लिखा गया। इस युग में राजनीति, समाज सुधार के निबंध अधिक लिखे गए। प्रायः व्यंग्यात्मक शैली के सहारे कटु सत्य का वर्णन किया गया। गद्य की विधाओं में भी निबंध, कहानी, नाटक ये सब कुछ आता है, उसी से यहाँ पर इसका विकास हुआ। कहावत और मुहावरे का अधिक प्रयोग हुआ और इनके निबंध शुष्क वैज्ञानिक नहीं वरन आदर्श साहित्यिक निबंध। इन निबंधों में ज्ञानवर्धन और रसानुभूति दोनों विद्यमान है। लोक प्रचलित शब्दों का प्रयोग है, ठीक है। ये प्रमुख रचनाकार मैंने जैसे बताया आपको, तो भारतेंदु हरिश्चंद्र तो इसमें है ही, और बालकृष्ण भट्ट बहुत महत्वपूर्ण है, ठीक है। इनके प्रमुख है जैसे बालकृष्ण भट्ट का हिंदी प्रदीप जो वर्णात्मक पत्रिका में छपा गया था, इसमें बहुत सारे उन्होंने लिखे। फिर प्रताप नारायण मिश्र का भी याद रख सकते, इनमें से केवल दो याद रख लीजिए। चलिए यहाँ पर मैं आपको तीन बता दे रही हूँ, परंतु याद आप दो रख लेंगे, हैं। तो इसमें भारतेंदु हरिश्चंद्र हो गया, बालकृष्ण भट्ट हो गया और प्रताप नारायण मिश्र। इनकी रचनाएं भी एक एक या तो बातचीत रख लीजिए या परीक्षा वृद्ध, जो भी आपको याद रखना हो वो इनमें से एक एक रख लीजिए। चलिए आगे देख लेते हैं।
जो दूसरा युग है वो है द्विवेदी युग, ठीक है। तो यहाँ पर जो सरस्वती पत्रिका महावीर प्रसाद द्विवेदी ने जो संपादक के रूप में किया उसमें बहुत सारी महत्वपूर्ण है, ठीक है। इनकी सबसे पहले निबंधकार याद रख लीजिए कौन कौन से और उनकी विशेषता हो जाएगी। जैसे यहाँ पर कुछ प्रमुख रचनाएं, हर युग की आपको दो दो तीन तीन मैक्सिमम जो निबंध है कार है उनकी रचना और उनके नाम। जैसे महावीर प्रसाद द्विवेदी इसके प्रमुख है तो साहित्य की महत्ता, बाबू श्याम सुंदर दास हो गया, सरदार चंद्रधर शर्मा गुलेली, ये तो पूछे जाते हैं तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद रखना। अगला युग है शुक्ल युग। शुक्ल युग में भी क्या चीजें महत्व है वो आपको रखना। जैसे इसमें साहित्यिक और कवि यहाँ पर इसके आलोचनात्मक है, मतलब उन्होंने कई चीजें यहाँ पर चिंता व्यक्त की थी, जैसे बताया था साहित्य के हिसाब से, तो ये इसमें आ जाएगा। फिर इनकी प्रमुख रचनाएं आचार्य रामचंद्र शुक्ल तो महत्वपूर्ण है, चिंतामणि इनकी है तो ये भी याद रख लीजिए, या फिर उत्साह क्रोध जो भी आपको याद है। फिर यहाँ पर कोशिश करें कि यदि आपने पहले से कोई रचना पढ़ी है तो उसको नोट कर ले तो आपको उतनी दिक्कत नहीं जाएगी, यानी पहले से याद है तो जल्दी से याद हो जाएगा, तो वो लिख लीजिए, ठीक है। फिर जैसे यहाँ पर बाबू गुलाब राय सरल है तो ये आप याद रख लेंगे। फिर यह शांतिप्रिय द्विवेदी। अंतिम में है शुक्लोत्तर युग, ठीक है। इतना विकास जो हो रहा है गद्य का ये आपको पूरा लिखना है। इनका ज्यादा स्थान है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। तो शुक्लोत्तर युग में बहुत सारे कवि ऐसे हैं या लेखक यहाँ पर जो भी आए इनमें आपको याद रखना, ठीक है। तो बहुत सारे लेखकों ने यहाँ पर योगदान दिया है गद्य साहित्य के विकास में, तो इनमें है हजारी प्रसाद द्विवेदी, अशोक के फूल, विचार और वितर्क, ठीक है। और भी आप लिख सकते हैं चाहे तो इनमें निबंधकारों के और नाम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, जैसे कि रामविलास शर्मा है, अमृत राय है, सहचिंतन इनका है, तो ये भी आपको तैयार कर लेना। ये पूरा गद्य साहित्य का विकास और पूरा इतिहास इसका कंप्लीट होगा। इनमें आपको क्वेश्चन तो डेफिनेटली पूछा जाएगा। इसके बाद है आधुनिक काल की प्रवृत्तियां। तो आधुनिक काल भी कई कालों में विभक्त है, मतलब यहाँ पर जो उसके युग है अलग अलग बटे हैं। जैसे आधुनिक हिंदी कविता का प्रारंभ कब हुआ तो ये आपको पूरा लिख लेना, ठीक है। फिर हिंदी कविता के विकास क्रम भी इसमें दिए गए। तो आधुनिक युग में कौन कौन से हैं, जैसे भारतेंदु युग हो गया, द्विवेदी युग, छायावादी युग, प्रगतिवादी युग, प्रयोगवादी और नई कविता, ये आपको याद रखना। अब आधुनिक काल की प्रवृत्ति आपको पूछी गई, ठीक है। तो सबसे पहले भारतेंदु युग की, तो जो यहाँ पर भारतेंदु युग है हिंदी कविता का जागरण काल है, इस युग को हिंदी साहित्य का प्रवेश द्वार माना जाता है। प्रमुख प्रवृत्ति ये दी गई है, आप इनको नोट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पर नोट हो जाएगा। इसके बाद अगला जो युग है उसकी प्रवृत्तियां देख लेते हैं, द्विवेदी युग। तो द्विवेदी युग में तो द्विवेदी युग था 1900 से 1920 तक है, ठीक है। इसकी प्रमुख प्रवृत्तियां भी आपको दी गई है, इसमें लिख सकते हैं, जैसे इसमें कुछ लेखकों के नाम है, कवियों के नाम है, इनको आपको नोट करना है। तो उसके बाद है इनकी प्रमुख कवि रचना तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, परंतु इनकी प्रवृत्ति आपको पूछेगा, ठीक है। इनकी सभी की प्रवृत्ति आपको याद रखना है। जैसे यहाँ पर नारी सौंदर्य प्रेम चित्रण पर जो है फोकस किया, इसके अंतर्गत तीन प्रकार की अभिव्यंजनाएं, अलौकिक प्रेम रहस्यवाद, फिर प्रकृति सौंदर्य और नारी सौंदर्य, मतलब तीनों जो है सौंदर्य प्रेमी यहाँ पर पूरे चीजें इसमें बताई गई, ठीक है। ये हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर अगली प्रवृत्ति हो जाएगी रहस्यवाद की प्रमुख प्रवृत्तियां।
अगला जो है वो रहस्यवाद था तो रहस्यवाद की प्रमुख प्रवृत्तियाँ में इतने छह जो है मेन पॉइंट आ जाएँगे। तो इनकी डिटेलिंग भी आप चाहे तो कर सकते हैं तो इसमें आ जाएगा। उसके बाद अगला है, अगले में आ जाएगा प्रगतिवाद की प्रमुख प्रवृत्तियाँ। इसमें तो पॉइंट वाइज आपको दिए गए तो आपको कोई भी नहीं है तो कोई भी लिख सकते हैं, ठीक है। दर्शन में जिसे द्वंद्वात्मक भौतिक विकासवाद माना गया है, राजनीति में जो साम्यवाद है वही साहित्य में क्या कहा जाता है, प्रगतिवाद। ये भी लाइन बहुत अच्छी है। तो ये आप इसमें सब कुछ पांच पॉइंट में इनकी जो है प्रवृत्तियां दी गई है, तो पांचों लिख लीजिए। फिर है प्रयोगवाद। प्रयोगवाद की भी आपको लिखना है, तो प्रयोगवाद की प्रमुख प्रवृत्तियां है घोर व्यक्तिवाद, दूषित वृत्तियों का यथार्थ और नग्न रूप में चित्रण, निराशावादिता इसमें बताया गया था, बौद्धिकता एवं रुखापन, साधारण विषयों पर लेखन, ठीक है। जो कुछ साधारण जैसे हमारे आम जो हम करते हैं कई बार उन पर भी रचनाएं की गई, जैसे कुछ वस्तुएं ले लीजिए, बहुत अच्छे तरीके से इसमें चाय की प्याली हो गई, साइकिल, होटल, दाल, लकड़ी, ब्लेड, इन चीज जो सामान्य रचना है उन पे इन पे की गई, ठीक है। तो ये लेखन का एक अलग प्रकार हो जाएगा। उसके बाद जो लास्ट आ जाएगा वो आ जाएगा नई कविता की प्रमुख प्रवृत्तियां। उसमें कुंठा, संत्रास, मृत्युबोध, बिंब, व्यंग प्रधान रचनाएं, लघु मानववाद की प्रतिष्ठा और प्रयोगों में नवीनता, ठीक है, क्षणवाद को महत्व, अनुभूतियों का वास्तविक चित्रण, ये इसमें दिया गया। तो ये पूरा कंप्लीट अभिव्यक्ति और माध्यम का पूरा कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा। इसी प्रकार की वीडियोस के लिए सबसे पहले चैनल से जुड़े रहिए। जैसे कि अभिव्यक्ति और माध्यम का यहाँ पर मैंने कंप्लीट आपको पूरा सिलेबस बता दिया है किस प्रकार से आप इसको करेंगे। तो ये पूरा आपका जो है वार्षिक तक का एग्जाम के लिए बेनिफिट है आपको बहुत बहुत ज़्यादा। ये पूरी Pdf में आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जितने आने वाले हैं अभिव्यक्ति के माध्यम से वो मैंने आपको बता दिए। ऐसे ही वीडियो के लिए चैनल से जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दीजिए जिससे उन स्टूडेंट्स की भी हेल्प हो सके जो इस समय पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं या जो स्कूल नहीं जा पा रहे हैं, उनको कुछ नोट्स नहीं मिल पा रहे, वो सारी अपनी प्रिपरेशन अच्छे से कर सके, इसलिए उनको जरूर शेयर करें। साथ ही वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, लाइक नहीं करा हो तो। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching.